दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ 10 camera settings जो हर बिगनर फोटोग्राफर को या कोई भी फोटोग्राफर जब अपना फ़ोटो शूट शुरू करे उनको ये camera settings पता होना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आप इन सेटिंग्स को अपनी फोटोग्राफी में आप अप्लाई करेंगे, इनसे कुछ सीखेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो फोटोग्राफी है वो कम्प्लीटली एक नेक्स्ट लेवल पे चली जाएगी। तो ये 10 camera settings मैं आपको डिटेल में बताऊं उसके पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. शुरू करते हैं। camera settings के बारे में आपको बताऊं उससे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि भले ही आप Canon यूज़र हैं या Nikon यूज़र हैं या फिर आप सोनी के कैमरा यूज़ करते हैं, ये सारी सेटिंग्स सभी कैमरा में अप्लाई होती हैं। हो सकता है थोड़ा बहुत नाम यहाँ वहाँ हो, थोड़ा फीचर का नाम थोड़ा सा डिफरेंट हो सोनी में या Canon में या Nikon में। फिलहाल मेरे पास में जो है Nikon का Camera Body है तो वो सेटिंग्स मैं आपको Nikon पे ही बताऊंगा, बट मतलब जो है वो सबके लिए एक ही है, फंडामेंटल सब जगह सेम ही रहेंगे। तो बात करते हैं आज की पहले पहली कैमरा सेटिंग। तो दोस्तों सबसे पहली कैमरा सेटिंग होती है वो ये है कि आपको सेलेक्ट करना है कि आपकी इमेज क्वालिटी जो है वो किस फॉर्मेट में आपको शूट करनी है। अब बहुत सारे फॉर्मेट होते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको जेपेग दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर टिफ, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है जेपेग फाइन, जेपेग स्मॉल, उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे रॉ। तो भैया अब आपको तय करना है कि आपको किस फॉर्मेट में शूट करना है। मेरी तरफ से जो है मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप हमेशा रॉ पे ही शूट करें। उसका बेनिफिट ये होता है कि आप उस raw इमेज को बाद में लाइटरूम जैसे सॉफ्टवेयर पे या capture one pro या फोटोशॉप के अंदर, इन सॉफ्टवेयर के ऊपर आप अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आपकी रह जाती हैं तो वो आप उनमें कनेक्ट कर सकते हो in terms of your exposure, white balance, highlight, shadows, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जो हम उसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो तभी उसका फ़ायदा मिलता है जब आपने इमेज को रॉ पे शूट किया है। तो पहली सेटिंग आपको रखनी है रॉ पे। अब बात करते हैं आज की दूसरी camera settings की। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दूसरी कैमरा सेटिंग है white balance. अब दोस्तों white balance जो है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है फोटोग्राफी में। और मैं यहाँ आपको एक बात बता दूं कि white balance अक्सर जितने भी फोटोग्राफर्स हैं बहुत सारी गलती करते हैं, स्पेशली मैं बिगनर फोटोग्राफर्स के बारे में कहना चाहूँगा। White balance ठीक ना होने की वजह से उनकी जो पिक्चर की टोन है वो इतनी परफेक्ट नहीं आती है। छोटी सी मैं बात बता दूं दोस्तों, white balance एक्चुअली होता क्या है, देखिए क्या है कि हम अलग अलग लाइटिंग कंडीशंस में शूट करते हैं और कैमरा जो है वो ह्यूमन आई की तरह नहीं देख पाता। मान लीजिए मैं अपन लोग सब ह्यूमन है, अगर हम किसी भी डार्क लाइटिंग में हैं या किसी जहाँ पे नीली पीली हरी किसी भी तरह के कलर्स हैं लाइटिंग के इंडोर आउटडोर में, तो वहाँ पर जो है हमें वाइट चीज़ वाइट ही दिखाई देगी, रेड रेड ही दिखाई देगी और हम उसको उस कलर को हम पढ़ सकते हैं किसी भी लाइटिंग कंडीशन में। लेकिन जो कैमरा होता है दोस्तों, जब हम व्यू फाइंडर से देखते हैं इस तरह से, तो होता यह है कि जैसे ही आपकी लाइटिंग कंडीशन, जैसे अभी यहाँ पर ट्यूब लाइट जली हुई है और मैं यहाँ पर देखूंगा तो लाइटिंग कंडीशन कंप्लीटली डिफरेंट, तो मेरा कैमरा जो है वो कंफ्यूज हो जाता है कि भाई एक्चुअल में कलर्स क्या हैं। तो उन कलर्स को ठीक करना ही जो है white balance को करेक्ट करना है, यानी कि कैमरे की आंख को ठीक करना is basically is correcting your white balance. तो जब आप अपनी कैमरे की आईज़ को ठीक कर देते हैं तो कैमरा भी जो है रेड को रेड, ग्रीन को ग्रीन, वाइट को वाइट, ब्लू को ब्लू, किसी भी लाइटिंग कंडीशन में देख सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको white balance को बहुत ही ध्यान से रखना है। अब आपको white balance कैसे रखना है इसके ऊपर मैं दो वीडियोस बना चुका हूँ और दोनों वीडियोस जो है जब ये वीडियो खत्म हो जाए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक लगा दिया है और ऊपर आप कार्ड में भी देख पा रहे हैं। तो ये वीडियो जो है आप ज़रूर देखिएगा। यहाँ मैंने पूरा डिटेल वीडियो बनाया है white balance को कैसे हम करेक्ट कर सकते हैं इन कैमरा एंड पोस्ट के अंदर, दोनों चीज़ मैंने उसमें डेमो के अंदर दिखाई है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। सो दूसरा सेटिंग हमारा हो गया white balance. तो फिलहाल white balance जो है आप जब तक आपकी मास्टरी ना हो जाए आप ऑटो पे रखिए, वो एक बेटर ऑप्शन है rather than trying different options, जैसे कि उसमें आपको शायद शेड्स मिलता है या उसके अंदर आपको इनकैंडेसेंट मिलता है या फ्लोरोसेंट है, आप वो सब ट्राई मत कीजिए, better keep it in auto. और ये दोनों वीडियोस देख लेंगे तो आपको काफ़ी आइडिया आ जाएगा white balance को करेक्ट कैसे करना है। अब बात करते हैं दोस्तों आज की तीसरी सेटिंग की। तो तीसरी सेटिंग होती है दोस्तों हमारी पिक्चर कंट्रोल की। अब पिक्चर कंट्रोल में यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि भाई आपको जो पिक्चर्स हैं आपकी उसका फॉर्मेट क्या रखना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि भाई पोर्ट्रेट शूट करें तो पोर्ट्रेट मोड में चले जाते हैं, लैंडस्केप शूट करें तो लैंडस्केप सेलेक्ट कर लेते हैं, आ, या उनको वाइब्रेंट कलर चाहिए तो विविड मोड सेलेक्ट कर लेते हो। आप ऐसा मत करिए, आप अपने ऑप्शन देखिए कि भाई आपके ऑप्शंस क्या क्या हैं। आजकल जो है न्यूट्रल, फ्लैट ये सारे कैमराज में आने लगा है, तो अगर आपके यहाँ पे फ्लैट है तो आप फ्लैट चूज़ करिए और न्यूट्रल है तो आप न्यूट्रल रखिए। उसका बेनिफिट ये होगा कि जब भी आप पिक्चर शूट करेंगे तो कलर्स जो हैं वो बहुत उसमें रजिस्टर नहीं होते हैं, वो न्यूट्रल इमेज आपको शूट होकर आती है। और जब आप सॉफ्टवेयर के अंदर यानी कि Capture One Pro में या लाइटरूम में या फोटोशॉप जैसे सॉफ्टवेयर में आप जब आप कलर ग्रेड करते हैं, वहाँ पर आप थोड़ा सा हाईलाइट्स एंड शेडोज़ के साथ में प्ले करते हैं तो आपको पता चलता है कि आपकी इमेज जो है बिल्कुल कम्प्लीटली जो है नेक्स्ट लेवल पे चली जाती है, क्योंकि वहाँ पर आपको हाई डायनेमिक रेंज का जो है वो एक बेनिफिट मिलता है। और जब आप न्यूट्रल इमेज को एकदम थोड़ा सा कलर ग्रेड करेंगे, थोड़ा से कलर्स को करेक्ट करेंगे, तो आपको जो है उसका लेवल जो है इमेज का वो कम्प्लीटली एक अलग नज़र आने लगता है। तो आपको यहाँ पर न्यूट्रल या फ्लैट चूज़ करना है। तो आप देखिए पा रहे स्क्रीन के ऊपर हमने बहुत ही आसानी से जो है ये सिलेक्शन कर लिया अपने कैमरा के अंदर। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी चौथी सेटिंग की। तो जो हमारी फोर्थ सेटिंग है वो रहेगी दोस्तों आ, कलर स्पेस की। अब कलर स्पेस जो है यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, S R G B and Adobe R G B. अब फ़र्क क्या है, देखिए होता क्या है कि जब भी हमारी सारी पिक्चर एडिट हो जाती है और आप अपनी पिक्चर्स को चाहे Instagram पे अपलोड कर रहे हैं, चाहे फेसबुक पे या अपनी वेबसाइट पे या इंटरनेट पे कहीं भी, तो वहाँ पर हमें एस आर जी बी फॉर्मेट पे ही जो है ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जब आप शूट कर रहे हैं तो वहाँ पर आप एडोबी आर जी बी ही रखिए। उससे बेनिफिट ये होगा कि जब आप एडोबी आर जी बी पे शूट करेंगे तो आपको जो कलर गैमेट है वो काफ़ी वाइड मिलेगा, यानी कि आपको कलर की जो रेंज है वो काफ़ी आपको बड़ी मिलेगी। और जब आप इसको प्रोसेस करते हैं रॉ इमेज को, दोस्तों रॉ इमेज को प्रोसेस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उससे आपको बहुत सारे बेनिफिट होते हैं।
इसके ऊपर मैंने Capture One Pro पे काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं जहाँ पे मैंने आपको लाइव डेमो भी करके दिखाया और पिछले कुछ वीडियोस के अंदर मैंने कुछ एडिटिंग वाले वीडियोस भी बनाए जहाँ पे मैंने उनको बाकायदा प्रोसेस करके भी दिखाया, तो वो वीडियोस आप ज़रूर देखिएगा। Capture One Pro की मैंने पूरी एक playlist है, वो भी मैं नीचे लगा देता हूँ, उसे भी आप जो है ज़रूर आप फॉलो करिए। वहाँ पर आप काफ़ी कुछ देख पाएंगे कि किस तरह से जो है पोस्ट के अंदर काम होता है शूटिंग के बाद में, तो काफ़ी आपको नॉलेज मिलेगी। तो यहाँ पे कलर स्पेस जो है आपको एडोबी आरजीबी रखनी है दोस्तों। उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि भाई कलर गैमेट आपको काफ़ी सारे मिलेंगे, आपकी जो फोटोज़ हैं वो बहुत ही खूबसूरत कलर्स के साथ में, खूबसूरत एक फिनिश के साथ में नजर आएंगी। तो ये छोटी-छोटी camera settings जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं दोस्तों। अब दोस्तों आज की जो पांचवी सेटिंग है वो रहेगी मेरी, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं मीटरिंग मोड्स। तो मीटरिंग मोड्स जो है ना दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हर कैमरा के अंदर जो है इसका नाम कुछ अलग हो सकता है। जैसे फिलहाल मैं निकॉन की बॉडी यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर मीटरिंग मोड्स में आपको मिल जाएगा स्पॉट मीटरिंग, सेंटर वेटेड और मैट्रिक्स। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कौन सा मीटरिंग मोड किस सिचुएशन में यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें स्पॉट मीटरिंग की तो वहाँ पर जो है कैमरा जो है मीटर करेगा बिल्कुल एक पर्टिकुलर स्पॉट को, यानी कि जैसे कि आप अगर किसी का टाइट क्लोजअप ले रहे हैं, आईज पे शूट कर रहे हैं, या किसी का आप एक पोर्ट्रेट ले रहे हैं जहाँ पे आपको सिर्फ एक ही जगह पे फोकस अच्छा चाहिए, तो वहाँ पर वो जो है लाइट बहुत अच्छे से मीटर करता है और कैमरा जो है आपकी बहुत ही अच्छे से परफॉर्मेंस देगा उस पर्टिकुलर मीटरिंग मोड पे। लेकिन अगर आपको पूरा फ्रेम लेना है और फ्रेम के बीच में से कोई हिस्सा ज़्यादा फोकस में रखना है तो वहाँ पर आप जो है centre weighted metering mode use कर सकते हैं। सेंटर वेटेड क्या करता है कि बिल्कुल जैसे यहाँ पर ऑप्शन है, आप इस तरह से देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आप चुन सकते हैं। और सेंटर वेटेड क्या करता है कि भाई लेता तो पूरा फ्रेम है, पूरा मीटर करेगा पूरे फ्रेम को, लेकिन जो सेंटर का एरिया है वो ज़्यादा जो है शार्पली फोकस के अंदर आएगा। लेकिन मोस्ट कॉमनली जो सिचुएशन होती है वो हम यूज़ करते हैं जो फोटो शूट करते वक्त, वो होती है हमारी मैट्रिक्स मीटरिंग। तो वहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली लाइट का जो भी लाइट होती है अवेलेबल जहाँ भी हम शूट कर रहे हैं, बैकग्राउंड में कितनी लाइटिंग है, फोरग्राउंड में कितनी लाइटिंग है, कलर टोन्स कैसे हैं उस उस सीन के अंदर सारे, तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो अच्छे से मीटर कर पाता है। तो ज़्यादातर सिचुएशन में मैट्रिक्स मीटरिंग ही काम आती है। But again it depends on what kind of shot you are taking, what kind of photo shoot you are doing, what kind of project you are doing. तो according to the project, according to the shot, उस हिसाब से जो आपको मीटरिंग मोड जो है वो ठीक से चूज़ करना है। तो इन तीन मीटरिंग मोड्स को जो है अब सोनी के अंदर भी यही होता है, कैनन में भी यही मिलेगा, ओलंपस में भी यही मिलेगा और निकॉन में भी आपको यही मिलेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भाई मीटरिंग मोड जो है वो हमारा करेक्ट हो। मीटरिंग मोड करेक्ट होने से क्या होता है कि आपका जो लाइट का एक्सपोजर है वो और कंप्लीटली जो ओवरऑल पिक्चर की जो निकल के आती है एक फिनिश, वो आपको बहुत मैटर करती है, वो ठीक से निकल के आती है। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो metering mode is very very important. अब बात करते हैं ऑटो फोकस मोड की। तो ऑटो फोकस मोड भी जो है दोस्तों बहुत ही है, ये आज की छठी camera settings है ऑटो फोकस मोड।
और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ से जो है आपको दो मोड्स आपको दिखाई दे रहे होंगे अभी स्क्रीन पे। एक तो होता है भैया हमारा सिंगल फोकस पॉइंट और एक हमारा होता है ऑटो फोकस कंटिन्यूस मोड। तो अब यहाँ पर आपको अगेन ये आपको चुनना है कि भाई कौन सा मोड आपको रखना है फ़ोटो शूट करते वक्त और कौन सा ऑटो फोकस मोड काम का है किस सिचुएशन में। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक स्टेशनरी सब्जेक्ट शूट कर रहे हैं, यानी कि वो जो स्टेशनरी सब्जेक्ट है ज़्यादा हिलता विलता नहीं है, एक ही जगह पर है या बहुत लाइट मूवमेंट है, तो वहाँ पर जो है आप auto focus single point use कर सकते हैं, जो कि ज़्यादातर पोर्ट्रेट फोटोग्राफी के अंदर काम ही आता है, मॉडलिंग पोर्टफोलियोज़ में या इस तरह की जो पिक्चर्स होती हैं, beauty and hair photography, jewellery photography, ज़्यादातर ये मोड वहाँ पर वर्क करता है। लेकिन अगर आप मूविंग ऑब्जेक्ट शूट कर रहे हैं, कोई स्पोर्ट्स से रिलेटेड या कोई इस तरह का शॉट ले रहे हैं जहाँ पर काफ़ी सारा एक्शन है, या आप पैनिंग कर रहे हैं, पैनिंग शॉट्स ले रहे हैं, पैनिंग फोटोग्राफी कर रहे हैं जहाँ पर आप कोई पर्टिकुलर जो है बाइक या साइकिल या कार को आप चेस कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है आपको फोकस जो है वहाँ पर आपको इस तरह से पैन करना पड़ता है, लेफ्ट टू राइट और left to right left to right और राइट टू लेफ्ट। तो वहाँ पर जो है आपको कंटिन्यूस फोकस जो है ऑटो फोकस वो आपको रखना पड़ेगा। सो ऑटो फोकस पॉइंट्स जो है ना वो आपको बहुत ध्यान रखना है। फिर कितने पॉइंट्स हैं वो भी आपको ध्यान रखना है। भाई हर कैमरा में किसी में नाइन होते हैं, इलेवन होते हैं, किसी में ट्वेंटी वन होते हैं, कहीं फिफ्टी वन होते हैं, और भी आजकल तो बहुत ज़्यादा फोकस पॉइंट्स आ गए हैं। तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि भाई कितने फोकस पॉइंट्स आपको यूज़ करने हैं। तो जो आपकी Camera Body है आप उसको, उसके मेन्यू को आप अच्छे से पढ़िए, उसमें देखिए ऑटो फोकस पॉइंट्स के क्या क्या ऑप्शन है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई ऑटो फोकस कंटिन्यूस कब यूज़ करना है और ऑटो फोकस आपको सिंगल सिंगल फोकस पॉइंट कब यूज़ करना है। तो बस आप इन छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो फोकस है वो भी बहुत टैक शार्प मिलेगा। देखिए फोटोग्राफी में ना दोस्तों फोकस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आपका फोकस बिल्कुल टैक शार्प है तो आपकी इमेज जो है ना बिल्कुल ऐसी लगती है एकदम हंड्रेड नंबर की। और अगर आपने सब कुछ ठीक किया, लाइटिंग सब कुछ परफेक्ट और आपने फोकस में गलती कर दी तो वहाँ पर क्या होता है कि इमेज थोड़ा सा भी ब्लर इफेक्ट आ गया, उसमें शार्पनेस चली गई, मीन सारी डिटेलिंग चली जाती है। तो ये जो है camera settings बहुत ही काम की है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों आज की सातवीं यानी कि सेवन्थ camera settings की। तो सेवन्थ मेरी camera settings है कि दोस्तों अगर आपके कैमरा के अंदर यहाँ पर देखिए इस तरह से अगर आपका जो है ये ऑटो फोकस बैक बटन है तो भाई आप इसे यूज़ कीजिए इंस्टेड ऑफ यूजिंग दिस। आप जो ये शटर आप देख पा रहे हैं इसको अगर आप यूज़ ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जो ये बैक बटन है ये बहुत ही काम का होता है ऑटो फोकस के लिए। और इस तरह से जब मैं फोकस जब मैं अपनी फ़ोटो शूट करता हूँ तो मैं पीछे का जो है ऑटो फोकस का ये ऑन रखता हूँ बैक बटन, और मैं इस तरह से फोकस करता हूँ, यानी कि मैं ये प्रेस करता हूँ और यहाँ से मैं फोकस कर लेता हूँ instead of pressing half shutter. यहाँ पर मैं शटर रिलीज बटन इसको हाफ प्रेस करने से अच्छा है मैं इसे यूज़ करूँ। तो कई सारे बिगनर फोटोग्राफर्स हैं उनके कैमरा में शायद ये ना हो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप जो भी ट्रेडिशनल तरीका है यानी कि आप इस तरह से फोकस कर रहे हैं अपने शटर रिलीज बटन को इस तरह से दबा के तो आप वैसे ही कर सकते हैं। बस थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, सेंसिटिव होता है तो कई बार फोटो खिंच जाती है, फ्रेम कई बार जो है थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है बिकॉज सेंसिटिव होता है और बहुत जल्दी से ये जो है शटर रिलीज बटन रिलीज हो जाता है। लेकिन अगर आपके पीछे ऑटो फोकस बैक बटन है आपका, तो यहाँ पर आप जो है बिल्कुल बैक बटन को यूज़ कीजिए और बहुत ही काम की चीज़ होती है। आपको एक बार शुरू में थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन एक बार आपकी प्रैक्टिस हो गई तो आप इस बटन को बहुत ही कमाल से यूज़ कर पाएंगे, यानी कि फोकस करने के लिए ये वाला बटन और पिक्चर खींचने के लिए ये वाला, तो दोनों बटन जो है आपके अलग अलग हो गए और आप बहुत तरीके से पिक्चर शूट कर पाएंगे। सो, ये एक जो है मेरी सेटिंग्स थी आज की। अब बढ़ते हैं दोस्तों अगली सेटिंग की तरफ, यानी कि आज की जो है एट्थ सेटिंग वो रहेगी दोस्तों हमारा एक्सपोजर ट्रायंगल। अब एक्सपोजर ट्रायंगल के ऊपर बहुत सारे वीडियोस आपने देखे होंगे ऑलरेडी, यानी कि ISO, shutter speed and aperture. अब ये तीनों सेटिंग्स जो हैं दोस्तों डिपेंड करती हैं आप किस तरह का शूट कर रहे हैं, लाइटिंग कंडीशन कैसी है, इंडोर शूट कर रहे हैं, स्टूडियो फोटोग्राफी कर रहे हैं, आउटडोर फोटोग्राफी कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको जो है आपका एक्सपोजर ट्रायंगल आपको बिल्कुल वैसे ही रखना है। काफ़ी सारे बिगनर फोटोग्राफर्स मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि सर हमने आपकी बिल्कुल सेटिंग रखी वैसी जैसे आपने एक फ़ोटो खींची थी, लेकिन हमारी पिक्चर्स वैसी नहीं आई हैं। तो दोस्तों मैं मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि आप जो है बिल्कुल मेरी सेटिंग्स को कॉपी मत करिए, क्योंकि जो भी पिक्चर्स मैं कम्युनिटी में डालता हूँ या जो फोटोशूट में आप देख रहे हैं वहाँ पर लाइटिंग का जो कंडीशन है वो अलग है, शूट का टाइम जो जिस टाइम पे मैंने शूट किया है वो टाइमिंग अलग है, लाइटिंग कितनी मॉडल के फेस पे आ रही है या टोटल अवेलेबल लाइट कितनी है, उन सबको ध्यान में रख के मैंने अपना एक्सपोजर ट्रायंगल जो है वो सेट किया हुआ है। तो आप उसे कॉपी मत करिए, उसकी जगह जो है आप अपने एक्सपोजर ट्रायंगल पे एक्सपेरिमेंट करिए। आप करना कैसे है वो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए आईएसओ जो है ना वो आप जितना कम रखेंगे उतना बेटर रहेगा। जितना ज़्यादा आईएसओ, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत सरल भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितनी ज़्यादा आईएसओ रखेंगे उतनी फेक लाइट, ठीक है। मान लीजिए 400 रखा है चलेगा, 600 चलेगा आराम से, आप आप 800 तक चल जाता है depending on the camera body, कौन सी कैमरा बॉडी आप यूज़ करें। लेकिन आप 1000 1200 पे चले गए, सिक्सटीन हंड्रेड पे चले गए, तो भाई आईएसओ जो है जितना आप ऊपर जा रहे हैं आईएसओ उतना ही जो है आप फेक लाइट दे रहे हैं, यानी फेक लाइट मीन्स नकली पिक्चर, ठीक है, बहुत सरल भाषा में समझ लें। यानी कि उसमें आपको बहुत सारे जो है फिर ग्रेन्स दिखाई देंगे, क्लैरिटी नहीं होगी, पिक्चर जो है टोटली डिस्टर्ब हो जाती है। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला है, जितना कम हम आईएसओ रखेंगे उतना हमारी फोटोग्राफी के लिए बेटर है। अब कई सिचुएशन में ऐसा होता है कि लाइट बहुत लो है, आपको बढ़ाना ही है, तो भाई वहाँ पर आप एक्सटर्नल लाइट यूज़ कीजिए, फ्लैश यूज़ कीजिए, स्ट्रोब लाइट यूज़ कीजिए, ऑफ कैमरा जो पावरफुल फ्लैश आ रहे हैं आप उन्हें यूज़ कीजिए, एंड कीप योर शटर जो आपकी आईएसओ है उसको आप जितना कम रखेंगे उतना अच्छा है। हालांकि कुछ नए जो कैमराज आ रहे हैं अभी, वहाँ पर आपको हाई आर आईएसओ पे भी जो है इमेज की क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है। जैसे कुछ सोनी के कैमरा है, निकॉन के हैं या कैनन के हैं, तो वहाँ पर आपको जो अच्छे कैमरा बॉडीज़ हैं वहाँ पर अगर आप हज़ार के ऊपर तक भी चले जाते हैं थोड़ा बहुत, तो वहाँ पर अगेन पिक्चर की जो क्लैरिटी है, पिक्चर की जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी रहती है। बट सिंपल सा फंडामेंटल है, जितना आईएसओ उतनी फेक लाइट, तो इससे हमें बचना है। अब बात करते हैं शटर स्पीड की, तो शटर स्पीड जो है दोस्तों वो भी आपको बहुत ध्यान से समझना है कि भाई शटर को कितनी देर तक हमें ओपन रखना है और कितनी जल्दी क्लोज करना है शटर को। तो जितना शटर देर तक खुला रहेगा उतनी लाइट अंदर पास होगी और जितना शटर जो है तेज़ी से बंद होगा उतनी लाइट कम पास होगी। तो यहाँ पर आपको कॉम्बिनेशन बैठाना है कि भाई अपर्चर मेरा कितना खुला हुआ है और मेरा शटर मुझे कितना, उसकी स्पीड कितनी रखनी है, तो ये आपको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको जो है शटर की स्पीड और अपर्चर, अपर्चर मीन्स होल, छेद। अब आपका होल कितना छोटा है कितना बड़ा है, जितना बड़ा होल होगा उतनी ज़्यादा लाइट पास होगी, जितना छोटा होल होगा उतनी कम लाइट पास होगी। तो इन तीनों चीज़ों को आप थोड़ा सोचिए जब आप शॉट ले रहे हैं कि भाई मुझे कितनी लाइट पास करानी है अपर्चर से और मुझे कितनी शटर स्पीड रखनी है, यानी कि शटर का स्पीड मुझे कितना रखना है, कितनी जल्दी खुले और कितनी जल्दी बंद हो, और आईएसओ कितनी रखनी है ताकि मेरी जो पिक्चर की क्वालिटी है वो बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। अब बात करते हैं दोस्तों आज की नाइन्थ यानी कि नवी camera settings की। तो यहाँ पर देखिए आप देख पा रहे हैं मेन्यू के अंदर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ऑटो फोकस ट्यून। अब ये क्या होता है दोस्तों, देखिए कि बहुत सारे जो कैमरा, आप क्या होता है कि जनरली जब भी आप Camera Body खरीदते हैं तो जो भी आप लेंस आप लगा रहे हैं, स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ प्राइम लेंसेज की, thirty five M M, twenty eight M M, fifty M M या आप देखेंगे eighty five M M, one zero five M M, hundred M M, जो भी आप ले रहे हैं, तो क्या होता है कि कैमरा और लेंस ये एक पूरा तरह का कॉम्बिनेशन होता है। और बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि भैया कि लेंस का भी जो है कैलिब्रेशन होता है, लेंस को भी कैलिब्रेट किया जाता है। तो कई जो कैमराज हैं, अब मैं I think I don't think so कि बिगनर लेवल के कैमरा में शायद ये फीचर ना आता हो, बट उसके थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर आपको ऑटो फोकस ट्यून का एक फीचर मिलेगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। वहाँ पर जो है आपको ऑटो फोकस ट्यून यानी कि आपको अपने क्या लेंस को जो है कैलिब्रेट करना है। अब लेंस को कैलिब्रेट करने का यार मैं वीडियो नहीं बना पाया दोस्तों, मैं कभी बनाऊंगा आपके लिए, लेकिन मैं आपको एक सिंपल भाषा में बता देता हूँ कि भाई एक पूरा बाकायदा आपको एक स्केल होता है, वहाँ पर आपको जो है आपको एक ट्राईपॉड पे अपना कैमरा और लेंस लगाना होता है और दूसरे ट्राईपॉड के ऊपर आप वो स्केल लगा लेते हैं। वहाँ पर जो है आपको नंबर्स होते हैं उसके ऊपर कुछ, और उस नंबर से जो है आपको बाकायदा आपका जो है ऑटो फोकस जो भी है ट्यून आपको अपना ये लेंस करना पड़ता है। ये सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ। और उस जो भी रीडिंग्स आ रही है, जितना भी फोकस वो जहाँ पे वो टैक शार्प फोकस दे रहा है, बस वो रीडिंग हमको इसमें अपने ऑटो फोकस ट्यून में जो है सेव कर लेनी है। तो जब भी आप उस लेंस को लगाओगे ऑटोमेटिकली वो सेटिंग्स आपका कैमरा ले लेता है। इसको हम कहते हैं लेंस कैलिब्रेशन करना। I think Canon के अंदर इसको माइक्रो एडजस्टमेंट बोलते हैं और इसमें ऑटो फोकस, और सोनी में I don't know उसका क्या नाम है, आ, मेरे को अभी याद नहीं आ रहा है दोस्तों, लेकिन वो सेम ही है। तो आपको ये देखना है कि भाई इसके अंदर ये फीचर है कि नहीं आपके Camera Body में। अगर है तो आप अपने लेंस को भी कैलिब्रेट कीजिए। उससे बेनिफिट ये होता है कि लेंस कई बार क्या होता है जब हम कैलिब्रेट नहीं करते हैं तो वो फोकल प्लेन से जब भी हम फोकस करते हैं हल्का सा सरक जाता है, और वो सरकता है तो पिक्चर को जो है हल्की सी ब्लर कर देता है। लेकिन अगर जब आप क्या लेंस को कैलिब्रेट कर दोगे तो वहाँ पर जो है आपको इमेज जो है बहुत ही टेक शार्प मिलेगी, आपको जो फोकस है वो कमाल का जो निकल के आएगा, और लेंस जो है अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे पाता है, यानी कि जिस ऑप्टिक्स के लिए जो ऑप्टिक्स यूज़ करे करे गए हैं लेंस के अंदर वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देते हैं अगर आपका लेंस कैलिब्रेट है Camera Body के साथ में। तो ये एक छोटे छोटे पॉइंट्स है दोस्तों। और लास्ट में दसवां जो सेटिंग रहेगी मेरी tenth last but not the least, यहाँ पर जो है दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भाई कैमरा सेटिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो होता है आपके सेंसर को जो है बचा के रखना, उसकी बराबर जो है देखभाल करना। तो हर कैमरा के अंदर जो है आप देख पाएंगे एक इमेज सेंसर क्लीन करने का एक ऑप्शन होता है। तो वहाँ पर आप अपने जब भी आप अपनी फ़ोटोग्राफी शुरू करें, यानी कि जब भी कोई भी फ़ोटो शूट करें तो अपने कैमरा का जो सेंसर है उसे आप ज़रूर क्लीन कीजिए, क्योंकि जब आप कैमरा सेंसर को क्लीन करते हैं तो आपका सेंसर जो है मेंटेन रहता है। नहीं क्लीन करेंगे तो over the period of time धीरे धीरे डस्ट एंटर करती जाती है आपकी Camera Body में और वो धीरे धीरे सेंसर पे आती ही है। फिर आपको इमेज में कई बार डॉट्स दिखाई देंगे, कई बार इमेज क्लियर नहीं आ रही है। द रीज़न इज़ सिंपल कि आपका जो सेंसर है वो थोड़ा डर्ट आ गई है, उस पर गंदा हो गया है। तो ये चीज़ चीज़ें ना हो दोस्तों, मैं जब भी अपनी फ़ोटोशूट चालू करता हूँ तो आप स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं कैसे ये एक बटन है पूरा और बिल्कुल फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, थोड़ा 10-5 सेकंड लगते हैं और आपका सेंसर जो है इमीडिएटली क्लीन हो गया। और अगर आपका सेंसर गंदा हो चुका है, अभी तक आपने क्लीन नहीं किया, तो भाई किसी अच्छे सर्विस सेंटर में जाइए और वहाँ पर जो है बिल्कुल आप अपने सेंसर को जो है बिल्कुल क्लीन कराइए। तो ये थी आज की मेरी दोस्तों 10 camera settings जो कि आपको हेल्प करेंगी आपकी फोटोग्राफी को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने के लिए। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों चैनल तो आप सब्सक्राइब कर लो यार, चैनल सब्सक्राइब करते हो तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है, तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो इसे कर दो लाइक और शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ में। इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.